देख बिना ब्रेक, डाउम्लोड दाक अप नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका, आप देख रहे हैं तेज की खास पेशकश, 2020 साल भर का बविश्यपल अपने इस खास कारिक्रम में हम आपको बताएंगे कि अलग-अलग राशियों के लिए 2020 में क्या छुपा हुआ है कहां पर मुकसान होने वाला है और कौन से उपाए 2020 में हर राशी के व्यक्ति को करने चाहिए कौन सी पूजा उपासना करनी चाहिए ताकि 2020 ट्वंटी ट्वंटी उसके लिए अच्छा बना रहे हैं तो चलिए कारिकरम की शुरुवात करते हैं और सबसे पहले जानते हैं कि मेश राशी वालों के लिए 2020 कैसा है कुल मिला जुलाकर जो ये साल है जो ये वर्ष है ये आपका उत्तम कहा जाएगा इस साल में बहुत सारी चीजें आपकी हल होने वाली हैं सौल्व होने वाली है तो कुल मिलाकर वर्ष आपके लिए उत्तम है आर्थिक पक्ष और कारोबार के मामले में आपको काफी सफलताइं मिलेंगी पैसे भी मिलेंगे और व्यापार के मामले भी आपके लिए निश्चित रूप से बेहतर होंगे अगर अविवाहित हैं तो शादी हो सकती है और अगर वैवाहिक जीवन में परिवार में कोई समस्या है तो वो भी इस साल में हल होती चली जाएगी थोड़ा सा ध्यान आपको सेहत के मामले में रखना है खासतोर से हड्डियों की समस्याना हो सास की समस्याना हो इसका ध्यान आपको 2020 में बनाए रखना होगा क्या उपाय करेंगे? छोटा सा काम है जो पूरे साल आप करेंगे पूरे साल भर सूर्य की उपासना करिए, आपको निश्चित रूप से लाब होगा, एक लोटा जल रोज सवेरे सूर्य भगवान को चड़ाईए, ओम आदित्याय नमह का जब करिए, साल आपके लिए बेहतरीन बना रहेगा व्रिश राशी तमाम रुके हुए काम जो पैसे से या आपके प्रॉपर्टी से जुड़े हुए हैं, वो तमाम रुके हुए काम आपके पूरे होंगे करियर में आपको सफलता मिलेगी हो सकता है कि 2020 में आपका प्रमोशन भी हो लेकिन स्वास्त के मामले में साल बहुत अच्छा नहीं है स्वास्त संबंदी समस्याएं परिशान कर सकती है खास्त और से मानसिक बीमारी न हो, हड्डियों में दिक्कत न हो या इमोशनली आप डिप्रेशन में न चले जाएं इस बात का ध्यान दखियेगा क्या करेंगे? पूरे साल भर शनी देव की उपासना करनी है आपको ओम शंग शनेश्चराय नमह इस मंत्र का रूच शाम को जब करना है और हर शनीवार की शाम को पीपल के व्रिक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक जलाना है मिथुन राशी साल की जो शुरुवात हो रही है 2020 की ये मध्यम है बुरी तो तब भी नहीं है बट जो शुरुवात है स्टार्टिंग है वो मध्यम है साल के मध्य से 2020 के जून के बाद से आपकी चीजें उत्तम दिखाई दे रही हैं आपकी चीजें बेहतर दिख रही हैं 2020 में आपको career में बड़ी सफलता भी मिलेगी 2020 आपके career की सफलता के लिए बहुत अच्छा है हो सकता है कोई नया वाहन खरीदे आप 2020 में इस साल में या कोई नई property खरीदे इसकी संभावना भी बनती है थोड़ी सी दिक्कत है आपके पारिवारिक और वैवाहिक जीवन में तो अपने पारिवारिक और वैवाहिक जीवन में किसी तरह की लापरवाही मत कीजिएगा तो आपके लिए बेहतर होगा परना बेवजह का तनाओ आपके लिए पैदा होता रहेगा क्या करेंगे? पूरे साल भर हनुमान जी की उपासना करें, जादा कुछ नहीं, रोज सवेरे स्नान करके एक बार हनुमान 40 का पाठ करें, आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा करकराशी बहुत सारी चीजे 2020 में आपकी सुलज जाएंगी, इनके सुलजने की संभावना बनती है करियर और धन के मामले में आपको बड़ी सफल ताइम मिलेंगी, आपका करियर बेतर होगा, पैसे की स्थिती भी बेतर होती दिखाई दे रही है आपका चेंज ओफ प्लेस दिख रहा है, 2020 में स्थान परिवर्तन हो सकता है, और ऐसा हो सकता है कि 2020 में आप विदेश भी जाएं अगर आप अविवाहित हैं, तो पक्की तोर पे 2020 में आपकी शादी हो जाने की संभावना बनती है इसलिए विवाह के लिए पूरा प्रियास करना चाहिए, ताकि आपकी शादी 2020 में हो जाए क्या उपाय करेंगे? पूरे साल भर शनीदेव की उपासना करेंगे, ओम शंग शनेश चराय नमह, इस मंत्र का पूरे साल रोज शाम को 108 बार जब कीजिए, आपके लिए बेहतर होगा सिंग राशी, 2020 में आपके पैसे की और आपके करियर की जो समस्या है वो निश्चित रूप से हल होगी, पैसे की प्रॉबलम दूर होगी, आपका करियर बेहतर होगा, चाहे नौकरी हो, चाहे या पार हो संतान पक्ष से आपको काफी सहयोग मिलेगा, संतान के सपोर्ट से बहुत सारी चीज़ों को आप अच्छा कर पाएंगे और आपका तालमेल लगातार बेहतर होता चला जाएगा ध्यान रखना है आपको 2020 में कि आपको चोड़ चपेट न लगे और हड़ियों की बोन्स की कोई समस्या आपको परिशान न करे ऐसा लगता है कि घर में कोई कंस्ट्रक्शन करवाएंगे या कोई प्रॉपर्टी खरीद करके कंस्ट्रक्शन करवाएंगे क्या उपाय करेंगे 2020 में पूरे साल सूर्य भगवान को जल चड़ाईए और रोज सवेरे भगवान गणेश की पूजा करिए आपके लिए साल बहुत अच्छा रहे था कन्या राशी देखिए नौकरी की जो मुश्किले चली आ रही थी रोजगार को लेकर के जो दुविधात की जो उहा पोहुती नौकरी और रोजगार के मुश्किले दूर होंगी इसमें आपको सफलता मिलेगी दामपत्य जीवन वैवाहिक जीवन और विवा की समस्याएं भी आपके लिए निश्चित रूप से हल होंगी लेकिन संतान पक्ष को लेकर थोड़ी चिंताएं 2020 में आपके लिए दिख रही हैं और आपके अपने जो रिष्टे हैं उनको लेकर के गलत फहमी पैदा हो सकती है क्या रिष्टे तूट सकते हैं इसका भी ध्यान दखेंगे बेवज़ा के मुकदमे से बचें कोई भी मुकदमे में ना पढ़ें और संपत्ति को लेके प्रोपर्टी को लेके वाद विवाद ना करें तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा पूरे साल भर मा दुरगा की उपासना करिए ओम दुंग दुरगाय नमह इस मंत्र का जब अगर पूरे वर्ष भर आप करें तो आपके लिए शुब होगा तुलाराशी विवा के मामले में और प्रेम के मामले में आपको सफलता मिलेगी अगर आब विवाहित है तो शादी हो जाएगी और प्रेम विवा होने की संभावनाएं 2020 में प्रबल है आपका करियर नया होगा करियर में कुछ बदलाव करेंगे सुधार होगा और नई प्रबल्डी खरीच सकते हैं फ्लैट, मकान, जमीन इसकी संभावना भी आपकी बनती है और तमाम रुके हुए काम अगर आप मेहनत करेंगे तो पूरे होंगे याद रखिए 2020 में बिना मेहनत के कुछ भी हासिल नहीं होगा स्वास्त का बहुत ध्यान रखिए, चोड़ चपेट का बहुत ध्यान रखिए कि सेहत में दिक्तते नहों, बेवजा कि चोड़ चपेट न लगे इस पर ध्यान बनाए रखना आपका जरूरी है पूरे साल भर शनिदेव की उपासना करें, तो आपके लिए बहुत शुब होगा इसलिए नियमित रूप से शनिदेव की उपासना करते रखिएगा वरिश्चिक राशी, 2020 की शुरुवात में नौकरी में प्रॉबलम दिख रही है जनवरी से अपरेल वाले पार्ट में गलत निर्डे मत लीजिए, अहंकार मत करिए वरना आप मुश्किल में आ सकते हैं अपने करियर के मामने में हाना कि साल के मद्द से जुलाई के महीने से जीवन में सुधार होना शुरू होगा जीवन साथी का, आपके पती या पतनी का, या किसी मित्र का सहयोग मिलेगा जो आपके लिए बेहद लाबकारी होगा क्या करेंगे? पूरे साल भर विश्नु सहस्त्र नाम का पाठ करें, तो आपके लिए शुब रहेगा धनुराशी करियर में परिवर्तन और बड़ी सफलताएं इस साल दिख रही हैं 2020 में ऐसा लगता है कि आपका स्थान परिवर्तन भी होगा, निवास परिवर्तन भी होगा परिवार से थोरी दूरियां होती भी आपकी दिखाई दे रही हैं परिवार से दूर जाना पड़ेगा मकर राशी वैसे 2020 में स्वास्ट में सुधार तो होगा लेकिन शुरुवात में करियर में थोड़ी समस्याएं भी आ सकती है 2020 में कुछ समय के बाद मने अप्रेल के बाद कुछ नौकरी में करियर में बदलाव होगा और बदलाव के बाद सुधार की संभावनाएं बनती है 2020 में अपने रूटीन पर अपने जीवन चरिया पर ध्यान देंगे आप जरूर देंगे और पूरे साल भर शनी मंत्र का ओम शंग शनेश्चराय नमहा इस मंत्र का अगर आप जब करेंगे तो आपके लिए शुब होगा कुम्बराशी धन के मामले में साल मध्यम रहेगा बट इतना पैसा आता रहेगा कि जिन्दगी आराम से चलती रहेगी हला कि बहुत पैसा नहीं आएगा इस्थान परिवर्तन के मजबूत योग आपके लिए निश्चित रूप से 2020 में बनते हैं सेहत का बहुत ध्यान दखेंगे खासतोर से पेट का और अपनी आखों का साल के मध्य से स्वास्त की समस्याओं में सुधार होगा यानि जुलाई के बाद से इस स्थितियां आपकी बेहतर बनी हुई है पूरे साल भर भगवान शिव की उपासना करिएगा नमः शिवाए भगवान शिव का ये मंत्र रोज सवेरे आप पूरे साल भर पढ़ते रहिएगा आपका स्वास्त बेहतर रहेगा जीवन की तमाम मुश्किलें बहुत आसानी से दूर हो जाएंगे मीन राशी मीन राशी वालों के लिए 2020 में करियर के समस्याय हल होंगी आर्थिक इस्थिती में पैसे रुपए के मामले में लगातार सुधार होगा और 2020 की शुरुवात में ही आपको रोजगार के नौकरी के व्यापार के बेहतरी नवसर प्राप्त होंगे कारोबार और साजेदारी के मामले में आपको ध्यान देना होगा क्योंकि पार्टनर्शिप में और व्यापार में थोड़ा प्रेशर आ सकता है पूरे साल भर भगवान सूरी को जल चड़ाईएगा और एक रूद्राक्ष पांच मुखी हो तो बहुत ही अच्छा होगा एक रूद्राक्ष अगर आप धारन करें तो आपके लिए बहुत शुब रहेगा तो हम सब की कामना यही है कि 2020 हम सब के लिए शुब हो मंगल मैं हो इसी कामना के साथ मुझे दीजे इजाजत लेकिन देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहेए तेज हमस्कार